हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका english advantage की Online Classes में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से डेली एक घंटा देकर आप छः महीने से लेकर एक साल के अंदर अपनी vocabulary को बहुत स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और एक vocabulary चैंपियन बन सकते हैं। देखिए, vocabulary चैंपियन बनना क्यों ज़रूरी है? vocabulary चैंपियन बनना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आ, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, जीडीपीआई के लिए, spoken english के लिए, राइटिंग स्किल के लिए, इन सभी के लिए vocabulary का स्ट्रॉन्ग होना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा, कुछ टेक्निक्स बताऊंगा जिनके थ्रू आप डेफिनेटली vocabulary चैंपियन बन सकते हैं। तो देखिए, ये एक टेक्निक है, निमोनिक टेक्निक। इसमें हम किसी वर्ड को एसोसिएट करते हैं किसी पिक्चर के साथ, किसी फ्रेंड के साथ, किसी इंसिडेंट के साथ, किसी स्टोरी के साथ, किसी के भी साथ यदि आप उसको एसोसिएट करके उसको याद करते हैं तो वो वर्ड डेफिनेटली आपको बहुत लंबे समय तक याद रहेगा और बहुत लंबे समय तक यूं जिंदगी भरी याद रहेगा। देखिए, जैसे मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल देखे बताया है, जैसे फ्लंक, ठीक है, इंग्लिश का एक वर्ड है फ्लंक, तो इसमें आखिरी में क्या आ रहा है? इसमें आखिरी में आ रहा है अंक। तो इसको मैंने इस, इसके थ्रू मैंने एक एसोसिएशन बना ली कि फ्लंक का मतलब है जिसके अंक नहीं आए, और जिसके अंक नहीं आए वो क्या होगा? वो होगा फेल। तो फ्लंक का मतलब हो गया फेल। अब देखिए, आप इस तरीके से इस वर्ड को याद रखेंगे तो हमेशा के लिए वर्ड आपको याद हो जाएगा। और दूसरा देखिए फीबल। <clears throat> अब इसमें आखिरी में क्या आ रहा है? इसमें आखिरी में आ रहा है बल, ठीक है। तो फीबल का मतलब हुआ जिसमें बल नहीं है, यानी फीबल का मतलब हुआ वीक। तो ये एक मेरी एसोसिएशन है और जब भी आप किसी वर्ड को याद करें तो आप अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग अपनी कोई भी एसोसिएशन बना सकते हैं। किसी भी वर्ड को किसी भी अपने फ्रेंड के साथ, किसी की स्टोरी के साथ, किसी ऑब्जेक्ट के साथ, किसी भी फनी चीज के साथ, किसी भी सिली चीज के साथ जोड़ के उसको आप जब याद करेंगे तो वो वर्ड आपको हमेशा के लिए याद रहेगा। और ये हमारे दिमाग का एक प्रोसेस है कि वो पिक्चर्स को परमानेंटली याद रखता है। यदि आप किसी वर्ड को पिक्चर के थ्रू जोड़ के उसको आप दिमाग में सेव करते हैं तो वो डेफिनेटली आपको याद रहेगा और आप उसको कभी भूलेंगे नहीं। देखिए, मैं अब आपको एक और एग्जाम्पल देता हूं कि किस तरीके से मैंने इन words को याद किया है। देखिए, फ्लंक का मैं आपको बता चुका हूं, जिसके अंक नहीं आए यानी जो फेल है उसको हम बोलेंगे फ्लंक। अम्पटीन, अब देखिए इसमें आखिरी में तीन दिया हुआ है, तीन का मतलब होता है एक से ज्यादा यानी कई, तो इसलिए अम्पटीन का मतलब हुआ कई सारे। फीबल मतलब जिसमें बल नहीं है यानी जो वीक है। लोकेसस, देखिए इस वर्ड को मैंने अपने एक फ्रेंड लोकेंद्र के साथ जोड़ा है जो मेरे साथ मेरे स्कूल में पढ़ता था और बहुत ही टॉकेटिव था, बहुत ही बातूनी था। तो लोकेसिस का मतलब होता है बातूनी यानी टॉकेटिव, याद हो गया ये वर्ड। एक्विट, अब देखिए इसमें आखिरी में आप ध्यान से देखें तो क्विट दिया हुआ है और क्विट का मतलब होता है छोड़ना। तो एक्विट का मतलब किसी व्यक्ति को उसके एलिगेशन से बरी कर देना, उसको छोड़ देना, तो एक्विट का मतलब होता है छोड़ देना। डेट्रीमेंटल, कोई भी ऐसी चीज जो आपको मेंटल कर दे, जो आपको पागल कर दे, ऐसी कौन सी चीज होगी? ऐसी कोई भी चीज जो आपको, आपके लिए हार्मफुल है। तो इसलिए डेट्रीमेंटल का मतलब हुआ हार्मफुल। बीसीएस का मतलब होता है हार्मफुल। तो बीसीएस को आप याद रख सकते हैं कि ऐसा कोई भी व्यक्ति जिसके अंदर विष भरा हुआ है, ठीक है, जो हार्मफुल है, तो उसको हम बोलेंगे विसियस। यूबिक्विटस को मैंने यूबी के साथ जोड़ा हुआ है। यूबी जो अपने इंडियन क्रिकेट टीम का युवराज सिंह है, जो कि सारे फॉर्मेट्स में खेलते हैं, वनडे में भी खेलते हैं, टेस्ट में भी खेलते हैं, टी ट्वेंटी में भी खेलते हैं। तो चूंकि वो सब जगह खेलते हैं, सब जगह उनकी प्रेजेंस है, इसलिए यूबिक्विटस का मतलब हुआ ऐसी कोई भी चीज जो सभी जगह प्रेजेंट है, ठीक है। तो यूबिक्विटस का मतलब हुआ ऐसी कोई भी चीज जो सभी जगह प्रेजेंट है। Something that is present everywhere is called ubiquitous. Decimate का मतलब होता है डिस्ट्रॉय करना। तो इसको देखिए मैंने कैसे जोड़ा है, इसमें, इसमें आखिरी में वर्ड आ रहा है मेट, तो मटिया मैट, जैसे हिंदी में हम बोलते हैं कि इसने तो मटिया मैट कर दिया, तो मटिया मैट का मतलब पूरी तरीके से किसी चीज को बर्बाद कर देना, तो डेसीमेट का मतलब होगा डिस्ट्रॉय कर देना। सीज फायर, देखिए ये इंस्ट्रूमेंट आपने, अ, पिक्चर हॉल्स में देखा होगा, थिएटर में देखा होगा, वहां पर लाल रंग का एक इंस्ट्रूमेंट, अ, अ, लगा हुआ रहता है जो कि फायर को बुझाने के काम में आता है, तो उसको हम बोलते हैं सीज फायर। तो सीज फायर में सीज जो वर्ड है इसका मतलब होता है रोकना, ठीक है। तो इसलिए, अ, इसलिए सीज लेस, अ, सीज लेस एक वर्ड होता है, तो सीज लेस का मतलब होगा जो कि जिसको हम रोक नहीं सकते, तो उसको इस तरीके से आप, इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। ये सीज लेस है, इस तरीके से इसको आप याद कर सकते हैं। ओमनीसेंट, ओमनीसेंट का मतलब होता है, देखिए सेंट का मतलब होता है साइंस, और साइंस का मतलब होता है ज्ञान, और ओमनी का मतलब होता है, अ, जो सब जगह है पूरा, ठीक है। तो ओमनीसेंट का मतलब हो गया जिसको सभी चीजों का ज्ञान है, ओमनीसेंट। सेंट मतलब साइंस, साइंस मतलब ज्ञान या नॉलेज, और ओमनी मतलब सब कुछ। अब उसी तरीके से यहां पर देखिए ओमनी पोटेंट, पोटेंट का मतलब होता है शक्ति या पावर, और ओमनी मतलब सब कुछ, जिस, जिसके पास सारी पावर्स हैं उसको हम बोलेंगे ओमनी पोटेंट। तो ये वर्ड जो है ओमनीसेंट, ओमनी पोटेंट, ठीक है, ये वर्ड जो है ये भगवान के लिए यूज होते हैं, और इस तरीके से इन words को आप यूज कर सकते हैं। यूज फनी और सिली एसोसिएशन, ठीक है, किसी भी वर्ड की, अ, एसोसिएशन जो आप बनाए वो फनी हो सकती है, सिली हो सकती है, और जितनी फनी होगी, जितनी सिली होगी, उतना ही तेजी से, उतना लंबे समय तक वो वर्ड आपको याद रहेगा। तो ये mnemonics की टेक्निक डेफिनेटली सभी words को आप एसोसिएट नहीं कर सकते, लेकिन काफी सारे words को आप एसोसिएट कर सकते हैं और उनको आप लंबे समय तक याद रख सकते हैं। अब हम देखते हैं next, if mnemonics, uh, doesn't work apply revision. ये भी एक बहुत अच्छी टेक्निक है, और बहुत अच्छी टेक्निक क्या है ये, ये मतलब एक एक्सीलेंट टेक्निक है।
और ये सभी के लिए काम करती है। जैसे आप कोई भी न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, हिंदू पढ़ रहे हैं, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ रहे हैं, कोई भी मैगजीन पढ़ रहे हैं, कोई भी वर्ड आता है तो तुरंत उसको एक रजिस्टर बनाइए और एक रजिस्टर में उनको डेट वाइज लिखते जाइए। और जब भी आपको टाइम मिले उन words को आप रिवाइज करते रहो, केवल देखते रहो उन words को और देखते रहने से ही वो वर्ड आपको याद हो जाएँगे। क्योंकि दिमाग में क्या होता है कि जब आप किसी चीज़ को रिपीट करते हैं, रिवाइज करते हैं, तो वो सीधी आपके रैम से रोम में चली जाती है। आपका जो जैसे कंप्यूटर में रैम होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, और एक होता है रीड ओनली मेमोरी, तो वो रैंडम एक्सेस मेमोरी से रीड ओनली मेमोरी में वो वर्ड आपको आपका चला जाता है। तो इसलिए रिवाइज करते रहिए उन words को, words उसमें से अखबार में से निकाल लीजिए और रजिस्टर में लिखते जाइए उसका मीनिंग, और रिवाइज आप जब करते रहेंगे डेली पंद्रह मिनट बीस मिनट, जब भी आपको टाइम मिले, कोई फिक्स टाइम नहीं है, जब भी आपको टाइम मिले उसको इस करें, डेफिनेटली वो वर्ड आपको याद हो जाएँगे। और यहाँ पर मैंने नीचे लिखा हुआ है do not apply fix time review pattern. Fix time review pattern का मतलब ये है कि जैसे आपने बना लिया कि सात दिन बाद आपको याद करना है, एक रिव्यू इसको देना है, याद करना है, पंद्रह दिन बाद याद करना है, एक महीने बाद याद करना है, इस तरह का कोई ज़रूरी नहीं है, कोई सेट पैटर्न बनाना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वो नॉर्मली प्रैक्टिकल नहीं होता। आप कभी बाहर चले गए, कभी छुट्टी पड़ गई, तो जब भी आपको एक रजिस्टर बनाए और जब भी आपको टाइम मिले उस रजिस्टर में से उन words को आप रिवाइज करते रहें, डेफिनेटली आपको वो सारे words हमेशा के लिए याद हो जाएँगे। देखिए ये words हैं जो मैंने अपने स्कूल टाइम में सीखे थे और रिवीजन के थ्रू इन words को मैंने याद किया है और आज की तारीख में ये सारे वर्ड मुझे याद हैं। करीब पंद्रह साल पहले मैंने इन words को सीखा था और अभी तक मुझे ये वर्ड याद हैं क्योंकि मैंने इन words को रिवीजन के थ्रू सीखा है। जैसे प्रोक्रेस्टिनेट का मतलब होता है डिले यानी देर करना, कैलस का मतलब इंसेंसिटिव होता है, नलीफाई का मतलब कैंसिल होता है, इल्यूजन का मतलब इमेजिनेशन होता है, कंड्यूसिव का मतलब फेवरेबल होता है, एप्ट का मतलब सूटेबल होता है, टेंटेटिव का मतलब प्रोविजनल होता है, बैरन मतलब बैरन जमीन के लिए यूज होता है जिसमें जो अनुपजाऊ है उसके लिए यूज होता है बैरन, फ्यूटाइल का मतलब भी अनप्रोडक्टिव होता है, रिफ्यूट का मतलब खंडन करना होता है, अम्पटीन मतलब कई सारे, इन्फर मतलब निष्कर्ष निकालना, कैंडिड मतलब फ्रैंक, बिजार का मतलब होता है यूनिक या स्ट्रेंज, रस्टिक मतलब रूरल, परपेचुअल का मतलब होता है कंटिन्यूअस, सीज लेस का मतलब होता है कंटिन्यूअस, सीज फायर से मैंने इसको जोड़ के आपको बताया था अभी, नेबुलस का मतलब होता है थोड़ा सा धुंधला सा, ठीक है, एम्बिगुअस, एम्बिगुअस भी वही है, और डिसाइफर का मतलब कोई निष्कर्ष निकालना, किसी चीज को इंटरप्रेट करना, रेकलेस मतलब केयरलेस, रैम्पेंट मतलब वाइड स्प्रेड और रेटिसेंट का मतलब होता है रिजर्व। तो ये सारे वर्ड मैंने पंद्रह साल पहले देखिए याद किए थे रिवीजन के थ्रू, बार बार रिवाइज करके, और अभी तक ये सारे वर्ड याद हैं। तो रिवीजन आपको करना जरूरी है, रिवाइज आप करेंगे सारे words को, एक रजिस्टर बनाएँ और रजिस्टर में उन words को लिखते जाएँ जो आप डेली न्यूज़पेपर में पढ़ रहे हैं, उनको रिवाइज करें। ये एक ऐसी टेक्निक है कि इसको, इसके थ्रू आप डेफिनेटली words को बहुत लंबे समय तक याद रख सकते हैं।
देखिए डिक्शनरी रीडिंग इसके थ्रू भी मैंने काफ़ी words को याद किए हैं। ये एक बहुत ही अच्छी टेक्निक है। जैसे नॉर्मली हम बाज़ार से डिक्शनरी लेके आते हैं, लेकिन घर में वो डिक्शनरी रखी रहती है और कभी भी हम उस डिक्शनरी को यूज़ नहीं करते। दो साल में, तीन साल में कोई डिफ़िकल्ट वर्ड आया तो हम उसके लिए यूज़ करते हैं, अदरवाइज़ कभी हम उस डिक्शनरी को यूज़ नहीं करते। लेकिन मैं इस टेक्निक्स को टेक्निक को अप्लाई करता हूँ और इसके थ्रू मैंने बहुत कुछ सीखा है, क्योंकि डिक्शनरी में जो वर्ड दिए रहते हैं वहाँ से आप उस वर्ड की डेप्थ में जा सकते हैं, ठीक है। उसके उसके जितने भी डेरिवेटिव्स हैं वो सारे आप सीख सकते हैं। ये वर्ड नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, वो आप सीख सकते हैं। उस वर्ड से रिलेटेड सारे इडियम्स आपको उसी एंट्री में मिल जाएंगे, सारे फ्रेजल वर्ब आपको वहीं मिल जाएंगे, वर्ब की फॉर्म आपको सारी वहीं मिल जाएंगी। तो वर्ड की डेप्थ में जाके आप सारे words को आप सीख सकते हैं। और जैसा कि यहाँ पर मैंने इंडिकेट की है, ये वर्ल्ड की बेस्ट डिक्शनरी है, कॉलिंस की है, ऑक्सफोर्ड की और कैम्ब्रिज। ये तीन डिक्शनरी यदि आपके पास हैं तो आपके पास पूरा खजाना है words का, कॉलिंस, ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज, ठीक है। इनमें से कम से कम दो डिक्शनरी आपके पास डेफिनेटली होनी चाहिए। और डिक्शनरी को पढ़ना कैसे है, देखिए डिक्शनरी को सबसे पहले तो buy and use only English to English dictionary, क्योंकि हिंदी की डिक्शनरी से उतना इफेक्टिव नहीं रहती वो। अगर आप इंग्लिश टू इंग्लिश खरीदेंगे तो इंग्लिश में ही आप सोचेंगे और उसी उसी की तरीके से आप सेंटेंस बना पाएंगे। तो इसलिए इंग्लिश टू इंग्लिश डिक्शनरी लीजिए, इन तीनों में से कोई सी भी दो, और read the dictionary like a book. एक डिक्शनरी को जब भी आपको टाइम मिले, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधा घंटा, जब भी आपको मिले, कोई सा भी पेज निकाला और रैंडमली उसको पढ़ना शुरू कर दिया। आपको याद करना जरूरी नहीं है, केवल आपको देखना जरूरी है। जब आप उसको देखते रहेंगे, इधर उधर पेज आप ब्राउजिंग करेंगे उसकी, तो कुछ वर्ड डेफिनेटली आपके सबकॉन्शियस माइंड में चले जाएंगे और जब उस तरीके का कॉन्टेक्स्ट आएगा तो वो सबकॉन्शियस माइंड से निकल के सामने आ जाएंगे। इस तरीके ऐसे होता है, डेफिनेटली ऐसे होता है। आपको याद करना जरूरी नहीं है, आपको उनको लर्न करना जरूरी नहीं है, केवल आपको पढ़ना है उनको, और जब आप बार बार पढ़ेंगे तो वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में चले जाएंगे और डेफिनेटली वो words आपको कुछ समय बाद याद हो जाएंगे। रीड रैंडमली, कोई सा भी पेज आप पढ़िए, केवल बस पढ़िए पंद्रह से बीस मिनट तक, ठीक है। और किसी भी वर्ड की रीड द फुल एंट्री. जैसे आप आपने एक वर्ड लिया गेट, तो गेट के कई सारे मीनिंग्स होते हैं। देखिए इंग्लिश में क्या होता है, एक ही वर्ड एक ही वर्ड कई सारे मीनिंग्स के लिए यूज होता है। जैसे गेट के कई सारे मीनिंग है, गेट का मतलब प्राप्त करना भी होता है, गेट का मतलब पहुंचना भी होता है, बहुत सारे वर्ड हैं गेट के। तो जिस सेंस में गेट का यूज होता है वो सारे सारे मीनिंग आपको वहां पे मिलेंगे, गेट की सारी फॉर्म मिलेंगी, गेट से रिलेटेड सारे फ्रेजल वर्ब वहां पर आपको मिलेंगे, गेट से रिलेटेड इडियम्स आपको वहां पर मिलेंगे, और किस तरीके से ये सेंटेंस में यूज होगा वो भी वहां पर आपको मिलेगा। तो डिक्शनरी रीडिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप डेफिनेटली अप्लाई करिए और इससे आपकी vocabulary बहुत ही इंप्रूव होगी डेफिनेटली।
नेक्स्ट देखते हैं, देखिए ये है ऑनलाइन डिक्शनरी और ये है वर्ल्ड की बेस्ट ऑनलाइन रिसोर्सेज डिक्शनरी। एक है आपका vocabulary डॉट कॉम और इसमें जो समझाने का तरीका है वो बेहतरीन है, और दूसरा है फ्री डिक्शनरी, और एक, एक साइट में यूज़ करता हूँ जो है आपका वर्ड हिप्पो। वर्ड हिप्पो में सपोज आपको किसी words के सिनोनिम्स देखने हैं, पच्चीस, तीस, चालीस सिनोनिम देखने हैं तो वो आपको मिल जाएंगे। At the same time antonym भी मिल जाएंगे और सेंटेंसेस उस वर्ड से, उस, उस वर्ड को आप कैसे यूज़ करेंगे सेंटेंस में वो भी आपको वहीं मिल जाएंगे। तो ये जो ऑनलाइन रिसोर्सेज हैं ये बेस्ट हैं। अब देखिए फीबल एक वर्ड है और उसका एक्सप्लेनेशन vocabulary डॉट कॉम में देखिए किस तरीके से दिया हुआ है। You know how you feel when you can't open a jar of pickles and then grandma walks in and does it in one shot without even grunting. That is called feeling feeble और लैकिंग स्ट्रेंथ। देखिए कितने अच्छे तरीके से उन्होंने समझाया है vocabulary डॉट कॉम में। तो ये तीनों डिक्शनरी का आप यूज़ करिए, आ, ये ऑनलाइन बेस्ट रिसोर्सेज हैं वर्ड के, इनको आप रेगुलरली यूज़ करेंगे तो vocabulary में डेफिनेटली बहुत इंप्रूवमेंट आपका आएगा। ये यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ एक मैगजीन और एक बुक, ये सेम पब्लिकेशन की है, बीएससी पब्लिकेशन की है। ये मैगजीन जो है ये banking service chronicle banking exam के लिए बेहतरीन बुक है। इसमें सारे सैम्पल पेपर भी आते हैं, मॉडल पेपर भी आते हैं आंसर्स के साथ, तो इनको आप प्रैक्टिस करिए। और एट द सेम टाइम इसमें आपका जो जीएस है, जो करंट अफेयर्स है, वो भी आपका कवर हो जाएगा। बैंकिंग का पूरा करंट अफेयर्स इसमें आता है। और इंग्लिश इज इजी, ये चेतन आनंद सिंह की बुक है और ये बैंकिंग एग्जाम के लिए, vocabulary को इम्प्रूव करने के लिए, spoken english के लिए एक बेस्ट बुक है, इंडिया की बेस्ट बुक है। और इस, इससे आपका पूरा ग्रामर पार्ट कवर हो जाएगा, vocabulary पार्ट पूरा कवर हो जाएगा, पूरा कॉम्प्रीहेंशन पार्ट कवर हो जाएगा। इसमें बहुत सारे cloze test, parajumble, reading comprehension, ये सारे इसमें दिए हुए हैं। बहुत ही अच्छी बुक है और बहुत ही रीजनेबली प्राइस्ड है ये बुक। तो इस बुक को आप यदि लेते हैं और पढ़ते हैं, इसको तीन चार बार पूरी बुक को पढ़ते हैं तो आपका डेफिनेटली vocabulary पर कमांड हो जाएगा। देखिए इंटरेस्टिंग एक्सप्लेनेशन दिए हुए हैं इसमें, वाइड कवरेज ऑफ क्वेश्चंस है एक्सप्लेनेशन के साथ। इसमें एक सेक्शन है वर्ड ऑफ वर्ड, इसमें vocabulary को पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है स्टोरी के थ्रू, पूरा फुल ग्रामर है इसमें। इसकी बहुत ही रीजनेबल प्राइस है, एक सौ साठ रुपये, एक सौ पचास रुपये की रेंज में आपको ये मिल जाएगी। चेतन आनंद सिंह की बुक है, बीएससी पब्लिकेशन पर मिलेगी आपको ये, बीएससी पब्लिकेशन की बुक है। तो इन बुक्स को आपको डेफिनेटली लेना चाहिए। और ये, अ, मैगजीन जो है ये भी आप बहुत ही अच्छी मैगजीन है, इसको आप, अ, इसमें टेस्ट आते हैं, सैम्पल पेपर्स आते हैं, इनको आप, अ, रेगुलर बेसिस पे सॉल्व करें तो डेफिनेटली आपको बहुत इंप्रूवमेंट दिखाई देगा। ठीक है, और ये एक टेक्निक है जिसको मैं यूज़ करता हूँ, write a para using the word written in your register. अभी मैंने आपको बताया है कि आपको एक रजिस्टर बनाना है और उस रजिस्टर में जितने भी words निकल के आ रहे हैं वो सारे वर्ड आपको लिखना है।
और उन वर्ड की मदद से, उन वर्ड को यूज करते हुए डेली आपको एक पैरा लिखना है। जब भी आपको टाइम मिले, 10 लाइन का, 15 लाइन का, 20 लाइन का, किसी भी टॉपिक पर जो भी आप चाहें कि कल मैंने क्या किया या कुछ भी, कोई भी topic, you can take any topic, और उस टॉपिक पर आपको एक पैरा लिखना है और उस पैरा में जो रजिस्टर में आपने जो वर्ड लिखे हैं उनको आपको यूज़ करना है। इसके जो बेनिफिट्स हैं वो मैं बता नहीं सकता आपको, ग्रेट बेनिफिट्स हैं इसके। देखिए, helps in forming in your own opinion. जब आप किसी टॉपिक पर लिखेंगे तो आपको अपना एक ओपिनियन फॉर्म करने में मदद मिलेगी और जिसकी मदद से आप जीडी और पीआई इनमें बहुत ही अच्छा आप परफॉर्म कर सकते हैं। राइटिंग स्पीड आपकी बढ़ेगी, आपकी राइटिंग स्किल इंप्रूव होंगी, आपकी spoken english इंप्रूव होगी। आपको जब words आप यूज करेंगे तो वो आपके सीधे रैम से रोम में जाएँगे, परमानेंट vocabulary आपकी बन जाएगी और ये, ये साबित होगा आपके लिए एक एक्सीलेंट कॉन्फिडेंस बूस्टर। तो ये एक बहुत अच्छी टेक्निक है, इसको मैं यूज़ करता हूँ और आपको मैं बताता हूँ किस तरीके से इसको यूज़ करते हैं। देखिए ये पैरा है, आपको इस तरीके से लिखना है। ये पैरा अभी ही मैंने 10 मिनट पहले लिखे हैं। आ, ये पैरा आपको ये नहीं देखना है कि सही है या गलत है, आपको बस लिखना है, ठीक है, और कोशिश करनी है कि सही लिखें आप। देखिए, when I got up today my wife rushed to me to apprise me, यहाँ पे मैंने एक वर्ड का यूज़ किया है अप्राइज, जिसको मैंने अभी uh, सीखा है। Apprise me of the news that was making a headline in today's paper. The news was regarding the currency notes of 500 and 1000 being out of circulation tentatively. देखिए इस वर्ड को मैं जानता था तो इस वर्ड का मैंने यूज किया यहाँ पर tentatively. And will be replaced by the new one shortly, इस वर्ड का मैंने यूज किया है। देखिए the news spread like a wild fire, ये यहाँ पर मैंने एक इडियम का यूज किया है, आप देख सकते हैं, अभी लिखा है मैंने 10 मिनट पहले ये। And it became a moot point, ये वर्ड का मैंने यूज किया है यहाँ पर। ये सारे वर्ड मैं पहले से जानता था और इन words को मैंने रिवीजन के थ्रू याद किया है और इस पैराग्राफ में इसको मैंने यूज किया है। People in my neighbourhood were talking about this anxiously, देखिए एंक्शसली वर्ड को मैंने किस तरीके से यूज किया है यहाँ पर। एंड वर्ड डेस्पिरेट, देखिए डेस्पिरेट वर्ड को किस तरीके से यूज किया है, desperate to know the entire news. तो ये एक पैराग्राफ अभी मैंने लिखा है, एक सेकंड पैराग्राफ ये लिखा है। I am preparing this vocabulary video to help my student to get through their cherished dream of serving in any government sector, uh, bank as a PO. I firmly believe that without vocab you can't crack any competitive exam, nor this is my candid, candid word का यूज किया है इसमें मैंने, क्योंकि इस वर्ड को मैं सीख चुका था पहले रिवीजन के through. Uh, the word cannot be learned in isolation, they can only be learned in context with other words. I have seen many people in my circle writing the word as individual words and cramming them, but this is going to be, going to be a futile exercise. Futile word मुझे आता था तो मैंने यहाँ पर यूज किया उसको। I can infer, मैंने infer word को देखिए किस तरीके से यूज किया है, that it doesn't serve any purpose as far as vocabulary learning is concerned. तो ये दो पैराग्राफ मैंने अभी लिखे हैं।
कुछ टाइम पहले। और तीसरा पैराग्राफ जो है वो आपको लिखना है, आ, किसी भी सब्जेक्ट पर डेली लिखना है उसी रजिस्टर में जिसमें आपने सारे ये वर्ड लिखे हुए हैं। और ये आपके लिए एक मील का पत्थर साबित होगा इस एक्सरसाइज को यदि आप करते हैं डेली या दो दिन में एक बार या वीक में तीन चार बार, तो डेफिनेटली इससे बहुत इंप्रूवमेंट आएगा राइटिंग स्किल में, spoken english में, vocabulary इंप्रूवमेंट में, कॉन्फिडेंस बूस्टिंग में बहुत इंप्रूवमेंट आएगा इससे आपको। तो ये आप जरूर जरूर करिए, इसको प्लीज़ स्किप मत करिए। और एटिमोलॉजी, एटिमोलॉजी में हम वर्ड ओरिजिन को सीखते हैं, इसमें हम रूट words को सीखते हैं, वर्ड का रूट क्या है, और ये आप सीख सकते हैं। एक, आपको नेट पर काफ़ी सारे रिसोर्सेज मिल जाएंगे जिसमें काफ़ी सारे वीडियोस मिल जाएंगे जिसमें एटिमोलॉजी हम वर्ड की सिखाते हैं कि इस वर्ड का ओरिजिन कहाँ से है, ये रूट वर्ड कहाँ से आया है। देखिए जैसे, जैसे ये वर्ड मैं कुछ आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ किस तरीके से ये रूट पर बेस्ड है। एंथ्रोपोलॉजी, ठीक है, इसमें ह्यूमन काइंड की हम स्टडी करते हैं क्योंकि एंथ्रोपो, एंथ्रोपो का मतलब होता है ह्यूमन काइंड और लॉजी का मतलब होता है किसी सब्जेक्ट की नॉलेज लेना, जैसे बायोलॉजी, ठीक है। तो यहां पर भी ये एंथ्रोपो वर्ड आएगा, उसका मतलब है वो, वो वर्ड आपका ह्यूमन काइंड से रिलेटेड है। फिलेंथ्रोपी, देखिए इसमें भी आया है एंथ्रोपी। फिलेंथ्रोपी होता है चैरिटी करना, डोनेशन देना ह्यूमन काइंड के लिए, ठीक है। मिस, मिसएंथ्रोप, मिसएंथ्रोपी इसमें मतलब जो ह्यूमन काइंड का अगेंस्ट है, जो ह्यूमन काइंड के, ह्यूमन काइंड का जो हेटर है उसको बोलेंगे मिसएंथ्रोपी। बिब्लियोफाइल, फाइल का मतलब पसंद करना, किसी चीज से प्यार करना, बिब्लियो मतलब बुक्स, तो बुक लवर को हम बोलते हैं बिब्लियोफाइल। लोकेसस, यहां पर भी ये लॉक वर्ड आएगा, लॉक, उसका मतलब होता है टॉकिंग, तो लोकेसस का मतलब हुआ टॉकेटिव। अब देखिए इसमें देखिए सोलिलोक्यू, सोलिलोक्यू, सोलो का मतलब है अकेला और क्यू का मतलब है बात करना, तो सोलिलो, सोलिलोक्यू मतलब अपने आप से बात करना, ठीक है। मोनोलिथ, लिथ यहां पर भी आता है, उसका मतलब होता है स्टोन के लिए यूज होता है, ये पत्थर के लिए यूज होता है। तो मोनो मतलब एक और लिथ मतलब पत्थर, यानी बड़ा पत्थर, उसको हम बोलेंगे मोनोलिथ। लिथोट्रिप्सी, इसमें भी देखिए लिथ आया है, ये किडनी का इसमें हम ऑपरेशन करते हैं और जो किडनी में जो पथरी होती है उसको कुछ पार्ट्स में डिवाइड करके उसको बॉडी से निकाल देते हैं। ये मेडिकल साइंस का वर्ड है। इनक्रेडिबल, देखिए यहां पर भी ये C R E cred word आएगा, क्रेड का मतलब होता है ट्रस्ट, ठीक है। तो इनक्रेडिबल, इनक्रेडिबल का मतलब है कोई भी चीज इतनी जिस पर आप विश्वास नहीं कर सकते, बहुत ही, बहुत ही अच्छी चीज, इनक्रेडिबल, ठीक है। क्रेडुलस मतलब जो भोला भाला है, जो सभी पे विश्वास कर लेता है। क्रेडेंशियल्स, आपके जो सर्टिफिकेट्स हैं, आपकी डिग्रीज हैं, उनके, उनके थ्रू पता पड़ता है कि आप में कितनी काबिलियत है, उनको हम बोलते हैं क्रेडेंशियल्स। क्रेडिबिलिटी का मतलब विश्वसनीयता किसी कंपनी की।
तो ये एक अच्छी टेक्निक है, यदि किसी वर्ड का आपको रूट पता है तो उसके थ्रू आप डेफिनेटली बहुत सारे वर्ड आप याद कर सकते हैं। और ऑनलाइन आपको बहुत सारे रिसोर्सेज मिल जाएंगे जिसमें एटिमोलॉजी के वीडियोस आपको मिल जाएंगे, एटिमोलॉजी को जिसमें एक्सप्लेन किया जाता है, एटिमोलॉजी रूट वर्ड की डिक्शनरी भी आपको मार्केट में मिल जाएंगी। तो ये भी आपको आपके पास होनी चाहिए और इसके थ्रू भी आप अच्छे तरीके से वर्ड को याद कर सकते हैं। ये बैरन्स के 3800 जो words हैं जीआरई के लिए हैं, ये सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आते हैं, चाहे वो gmat हो, चाहे वो cat हो, चाहे वो बैंकिंग एग्जाम हो, चाहे वो पीओ हो। तो ये वर्ड आपको डेफिनेटली याद करने चाहिए, ये वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसका तो आपको पीडीएफ ही मिल जाएगा नेट पर, बैरन का जो आता है 3800 जीआरई words का। तो इस वर्ड को भी, इन words को भी आप जरूर जरूर याद करिए, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। तो ये टिप्स, ये टिप्स और ये टेक्निक्स यदि आप अपनाते हैं तो डेफिनेटली आप vocabulary चैंपियन बन सकते हैं। इसमें से दो या तीन टिप्स या टेक्निक यदि आप अपनाते हैं, आपको सूट करती हैं, तो डेफिनेटली आप कुछ ही भी, कुछ ही समय में vocabulary चैंपियन आप बन सकते हैं। तो much for watching this video, kindly subscribe. Thank you.